जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं GlobalConflict। दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही है कि इंडिया और चाइना के झड़प के दरमियान किस तरीके से इंडिया द्वारा चाइना को काउंटर करने के लिए एक के बाद एक नया हथियारों को इंट्रोड्यूस किया गया, जिनमें मैक्सिमम हथियार इंडिजीनियस हथियार है। और अब इंडिया की तरफ से अपने माउंटेन स्ट्राइक कोर को मजबूत करने के लिए ऐसे ही नया हथियारों को माउंटेन स्ट्राइक कोर में शामिल किया जाएगा, जिनमें सबसे प्रमुख है माउंटेन स्ट्राइक कोर का नया Artillery गन। दोस्तों, इंडिया की तरफ से चाइना को शिकस्त देने के लिए हल्का वजन के Artillery गन का तैयारी किया जा रहा है, जबकि चाइना भी अब भारत के इन कदमों से डरा हुआ है। दोस्तों, भारत की तरफ से जहां पे Artillery गनों के ऊपर ज्यादा महत्व दिया जा रहा है, तो चाइना भी अब तिल मिलाते हुए अपने बेड़े में नया आर्टिलरियों को शामिल कर रहा है ताकि भारत के इन कदमों को काउंटर किया जा पाए। और आज के इस वीडियो में आप लोगों को लद्दाख में लड़ाई को जीतने के लिए किस तरीके से भारत द्वारा आर्टिलरियों को महत्व दिया जा रहा है उसके ऊपर बताऊंगा और साथ में ये भी बताऊंगा कि चाइना इसे काउंटर करने के लिए किस तरीके से हड़बड़ा रहा है। तो जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, द प्रिंट के रिपोर्ट के मुताबिक लद्दाख में इंडिया और चाइना के टेंशन के दरमियान वेस्ट बंगाल के पानागढ़ स्थित माउंटेन स्ट्राइक कोर में अपना खुद का Artillery brigade गठन किया जाएगा, जबकि ऑलरेडी एक Artillery डिवीजन को माउंटेन स्ट्राइक कोर के डिवीजन लेवल पे अटैच किया गया है, जबकि ये नया डिवीजन अब कोर लेवल पे जोड़ा जाएगा। दोस्तों, आर्मी के नियमों के मुताबिक तीन ब्रिगेड्स को मिला के एक डिवीजन बनाया जाता है, जिनमें आर्मर्ड इन्फेंट्री और Artillery यूनिट के अलावा कुछ अन्य यूनिट भी रहता है, जबकि एक से अधिक डिवीजन द्वारा एक कोर का गठन किया जाता है। द प्रिंट के सोर्सेस की तरफ से यह भी कहा जा रहा है कि डिफेंस और सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट द्वारा एक नया Artillery brigade को गठन करने का काम ऑलरेडी शुरू कर दिया गया है, जिनमें बड़े संख्या में अल्ट्रा लाइट howitzer रहेगा, जबकि इसके अलावा अन्य कुछ गनों को भी इस डिवीजन में शामिल किया जाएगा। इवन सोर्सेस की तरफ से यह भी कहा जा रहा है कि 2016 में जब बजट के इशू के वजह से एक फुल माउंटेन स्ट्राइक कोर बनाने का प्रस्ताव को बैक बर्नर में डाल दिया गया था, उस प्रस्ताव के ऊपर अब बारीकी से इसीलिए भी सोचा जा रहा है क्योंकि इंडिया चाइना के टेंशन के दरमियान ऐसे माउंटेन स्ट्राइक कोर भारत को रणनीतिक तरीके से काफी मदद कर सकता है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ये जो पूरा माउंटेन स्ट्राइक कोर बनाने का बात कहा गया था, इनमें नब्बे हजार ट्रूप्स को इन्वॉल्व करना था, जिसका लागत आठ साल का करीबन चौसठ हजार करोड़ रुपया है। प्रिंट के सोर्सेस की तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि माउंटेन स्ट्राइक कोर में फिलहाल सिर्फ एक ही डिवीजन है जो वेस्ट बंगाल के पानागढ़ में है, जबकि इसका दूसरा डिवीजन जो पठानकोट में बनाया जाना था उसके ऊपर कोई भी काम नहीं हो रहा है। दोस्तों, ये जो माउंटेन स्ट्राइक कोर का गठन किया गया है, ये असल में दोनों तरफ के खतरे को देखते हुए, मतलब चाइना और पाकिस्तान दोनों के खतरे से ही निपटने के लिए इसे इस तरीके से बनाया जा रहा है और इस तरीके से इसका डिप्लॉयमेंट के बारे में सोच विचार किया गया है ताकि इन्हें असरदार पूर्व तरीके से इस्तेमाल किया जा पाए। दोस्तों, द प्रिंट के सोर्सेस की तरफ से यह भी कहा जा रहा है कि ये जो नया Artillery brigade का बात कहा जा रहा है, ये माउंटेन स्ट्राइक कोर के लिए काफी महत्वपूर्ण इसीलिए भी है क्योंकि माउंटेन वॉरफेयर में इन्फेंट्री, Artillery और एयरफोर्स एक साथ कॉम्बाइनली बेहतरीन तरीके से ऑपरेट होता है। और दोस्तों, ऐसे मिशनों के लिए Artillery कितना महत्वपूर्ण होता है उसके बारे में खुलासा करते हुए बताया गया है कि लद्दाख और सिक्किम के कुछ लिमिटेड रीजन में ही आर्मर्ड का इस्तेमाल किया जा सकता है, जबकि एयरफोर्स का इस्तेमाल डिपेंड करता है वेदर कंडीशन के ऊपर। वेदर कंडीशन खराब होने पे हमेशा एयरफोर्स का इस्तेमाल नहीं किया जाता है और ऐसे समय में ज्यादातर ट्रेन में ऐसे Artillery ही है जो इन्फेंट्री को भरपूर तरीके से सपोर्ट कर सकता है। दोस्तों, चाइना और पाकिस्तान के बढ़ते हुए खतरे को देखते हुए माउंटेन स्ट्राइक कोर को लेकर सन 2000 में ही पहली बार बात शुरू किया गया था, लेकिन इसके ऊपर काम शुरू 2013 से ही होना संभव हो पाया, जबकि 2016 में एक बार फिर से इसे बैक बर्नर में डाल दिया गया। चाइना के साथ बढ़ते हुए झड़प को देखते हुए फिर से एक बार माउंटेन स्ट्राइक कोर को लेकर बड़े डिसीजन तो लिया जा रहा है, लेकिन कुछ महीने पहले भी chief of defence staff general Bipin Rawat की तरफ से भी बताया गया था कि माउंटेन स्ट्राइक कोर के जो सेकेंड डिवीजन है उसे बेसिकली एक नया कॉन्सेप्ट के तहत आईबीजी मतलब इंटीग्रेटेड बैटल ग्रुप में डिवाइड किया जाएगा, जो आर्मी के लड़ाई का एक नया कॉन्सेप्ट है, जिसमें टोटल इंडिपेंडेंट बैटल ग्रुपों का फॉर्मेशन किया जाएगा, जो एक तरीके से देखे तो एक मिनी आर्मी का रोल निभा सकेगा। तो फिलहाल चाइना के खतरे को निपटने के लिए भारत द्वारा बड़े संख्या में जहां पे आर्टिलरियों को खरीदा जा रहा है, वहीं पे भारत खुद का आर्टिलरियों को भी निर्माण कर रहा है। साथ में प्राइवेट कंपनियों की तरफ से भी आर्टिलरियों के निर्माण में हाथ बटाया जा रहा है। साथ में खुद का रिसर्च एंड डेवलपमेंट को भी स्टेब्लिश किया गया है ताकि भारत के जरूरतों को पूरा किया जा पाए। दोस्तों, एक तरफ जहां पे भारत अपने आर्टिलरियों को लेके काफी ज्यादा सोच विचार कर रहा है और नया नया रणनीति के तहत आगे बढ़ रहा है, तो वहीं पे चाइना अब भारत के इन मॉडर्नाइजेशन प्लान को देखते हुए काफी ज्यादा तिलमिलाया हुआ है। चाइना ऑलरेडी बॉर्डर में झड़प को बढ़ा के अपना मुश्किलों को बढ़ा चुका है और दूसरे तरफ चाइना के सैनिक जिस तरीके से ठंड के मौसम में एक के बाद एक नाकाम हो रहा है, उससे चाइना का तिलमिलाहट ऑलरेडी बढ़ चुका था और उसके बाद इंडिया के आर्टिलरियों के खबर से चाइना का नींद बीते कुछ महीनों से उड़ा हुआ है। इवन इसराइल द्वारा भारत को जिस तरीके का Artillery दिया जाएगा बोला जा रहा है, वो भी चाइना का नींद उड़ाने के लिए काफी था, जबकि अमेरिका के ultra light howitzer mountain area में चाइना को शिकस्त देने में एक बेहतरीन हथियार हिसाब से साबित होगा। और इसी बात से घबरा के अब सुनने को आ रहा है कि चाइना द्वारा भी आर्टिलरियों को तैयार किया जा रहा है ताकि भारत के खिलाफ लद्दाख और अन्य रीजन में Deploy किया जाए। दोस्तों, चाइना के CCTV के एक न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक चाइना द्वारा light weight self propel howitzer को इंडिया चाइना से लगे हुए बॉर्डर रीजन में Deploy करने का सोच विचार किया जा रहा है। हाल ही में ऐसे ही एक रिपोर्ट में चाइना द्वारा ऐसे Artillery के कुछ ट्रेनिंग वीडियो को दिखाया गया, जहां पे दिखाया जा रहा है कि चाइना ट्रक माउंटेड 122 मिलीमीटर के आर्टिलरियों को ट्रायल कर रहा है। ट्रायल के लोकेशन या Artillery की क्षमता के बारे में ज्यादा कुछ खुलासा नहीं किया गया है, लेकिन रिपोर्ट में ज्यादा जोर इसके ऊपर दिया जा रहा है कि इन आर्टिलरियों को भारत से लगे हुए बॉर्डर में Deploy किया जाएगा। दोस्तों, चाइना की तरफ से ये नया Artillery का नाम PLC 171 रखा गया है, जिसे डोंगफिंग 6x6 एक व्हीकल के ऊपर माउंट किया गया है और चाइना के CCTV के मुताबिक ये एक सेमी ऑटोमेटिक Artillery है, मतलब ये अपने गोलों को अपने आप ही लोड कर सकता है। इन आर्टिलरियों को चाइनीज आर्मी में 2020 के मध्य में ही कमीशन किया गया था और अब इस ट्रेनिंग वीडियो के बाद इन आर्टिलरियों के डिप्लॉयमेंट के बारे में कहा जा रहा है। जबकि इससे पहले भी आप लोग सुने होंगे कि चाइना की तरफ से PLC 181 नामक एक आर्टिलरियों को भी चाइनीज आर्मी में भर्ती किया गया है और इन्हें इंडिया से लगे हुए हाई ऑल्टीट्यूड रीजन में भी Deploy करने का बात चाइना की तरफ से कहा गया था। पर दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि वो Artillery असल में 155 मिलीमीटर के Artillery था, जबकि जो नया Artillery का बात कहा जा रहा है, ये 122 मिलीमीटर का Artillery है। और कुछ हफ्ते पहले चाइना के कम्युनिस्ट पार्टी के माउथपीस ग्लोबल टाइम्स के तरफ से भी बढ़ चढ़ के इन आर्टिलरियों को लेके रिपोर्ट पब्लिश किया गया था, जहां पे कहा गया था कि ये नया असॉल्ट व्हीकल के साथ हल्के वजन के ये Artillery काफी ज्यादा मूवेबल है और ऊंचे पहाड़ी एरिया में काफी आसानी से Deploy किया जा सकता है। चाइना के तरफ से आए दिन एक के बाद एक ऐसे वीडियो पब्लिश करते हुए अपने जनता को खुश करने का कोशिश किया जा रहा है और दिखाने का कोशिश ये भी किया जा रहा है कि चाइना इंडिया के ऊपर भारी पड़ सकता है। पर असल हकीकत को अगर देखें तो चाइना की तरफ से जिन आर्टिलरियों को लेकर कहा जा रहा है उनका क्षमता अभी तक जांचा नहीं गया है। ऊपर से चाइना के इन आर्टिलरियों को चलाने के लिए जो ट्रूप्स है वो आए दिन बीमार पड़ रहे हैं, क्योंकि हाई ऑल्टीट्यूड में ना ही उनका एक्सपीरियंस है और ना ही उनका फिजिकल कंडीशन इतना है कि इतने हाई ऑल्टीट्यूड में कम हवा के दबाव और बर्फीले ठंड में वो लोग टिक पाए। पिछले हफ्ते ही एक रिपोर्ट में बताया गया था कि चाइना के आर्मी जो इंडिया और तिब्बत के बॉर्डर में डिप्लॉयड है वो बीमार पड़ रहे हैं और इसी वजह से चाइना को अब तिब्बत के लोकल लोगों को आर्मी में भर्ती करने का प्लान के तहत भी आगे बढ़ना पड़ेगा ताकि वो इंडिया को काउंटर कर पाए। चाइनीज आर्मी जहां पे एक के बाद एक नया इक्विपमेंटों को दिखा के ये जताने का कोशिश कर रहा है कि वो लड़ने में माहिर है, वहीं पे चाइनीज मीडिया का इन्हीं रिपोर्टों के द्वारा खुलासा ये भी हो जा रहा है कि चाइना कितना कमजोर है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि हाई ऑल्टीट्यूड में ना ही चाइना का कोई एक्सपीरियंस है और ना ही चाइना के लोगों के फिजिकल स्ट्रेंथ इतना है कि वो हाई ऑल्टीट्यूड में इतने ठंड में टिक पाए, जबकि भारत बीतते कई दशकों से सियाचिन ग्लेशियर जैसे एरिया में ऑलरेडी डिप्लॉयड है और भारत की आर्मी हाई ऑल्टीट्यूड में बीते कई दशकों से ट्रेन भी हो रहा है और काम भी कर रहा है। भारत के आर्मी में कुछ ऐसे भी जवान है जो हाई ऑल्टीट्यूड में ही रहते हैं, मतलब उनके गांव और उनके नेटिव प्लेस ही हाई ऑल्टीट्यूड है, खास करके लद्दाख स्काउट या फिर अन्य रेजिमेंट जिनमें ऐसे हाई ऑल्टीट्यूड और पहाड़ी एरिया के नौजवानों को भर्ती किया जाता है और वो बाखूबी इस तरीके के कंडीशन से लड़ने में माहिर होते हैं। दोस्तों, चाइना के बीते कुछ महीनों के रिपोर्ट में यह भी खुलासा हो चुका है कि जिस तरीके के मंसूबे के तहत चाइना आगे बढ़ रहा था वो एक तरीके से फेल हो रहा है, चाहे वो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव हो या फिर एक्सटर्नल ट्रेड को लेके हो। इवन चाइना के अंदर भूखमरी और खाने का अभाव भी दिखाई दे रहा है, जबकि चाइना लद्दाख में तो मुकी खा चुका है और साउथ चाइना सी के अंदर भी एक के बाद एक मुकी खाते जा रहा है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।